तो बच्चा लोग once again welcome back to the class. देखो यार, हम लोग बात कर रहे थे इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के चैप्टर नंबर थ्री की, Agriculture Industry and Trade की। और बच्चा लोग, ये जो पूरा चैप्टर है ना, ये बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइडेड है आपका। पहला पार्ट एग्रीकल्चर सेक्टर, दूसरा पार्ट इंडस्ट्रियल सेक्टर और तीसरा पार्ट ट्रेड यानी कि व्यापार। बच्चा लोग, अभी तक मैंने दो से तीन वीडियोस अपलोड की जिसमें सब में मैंने बात की एग्रीकल्चर सेक्टर की, इसके अंदर क्या-क्या रिफॉर्म्स आए हमने डिटेल में समझा। आज की क्लास अगेन एग्रीकल्चर सेक्टर, एक लास्ट क्लास इस टॉपिक पर बात करेंगे agricultural subsidies की। बच्चा लोग, सबसे पहले समझो कि ये agricultural subsidies होता क्या है। देखो यार, दो शब्द है मात्र, एक है एग्रीकल्चरल और दूसरा है Subsidies. एग्रीकल्चरल जो वर्ड है वो एग्रीकल्चर से बना है, यानी कि बात कर रहे हैं खेती बाड़ी की, एग्रीकल्चर की, ठीक है। जो वर्ड Subsidies है ये भी आपने ऑलरेडी सुना है। Subsidies का मतलब छूट, ये जैसे हम बोलते हैं डिस्काउंट, यानी कि ये हमारे लिए फायदे वाली बात होती है। देखो आ, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, आप Subsidies को बेटर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यार घरों में नॉर्मली हम लोग गैस सिलेंडर भरवाने जाते हो ना, पक्का, हाँ, हर एक के घर में जाते होंगे। देखो यार, मान के चलो एग्जाम्पल के तौर पे सिलेंडर की जो एमआरपी है वो है एक हजार रुपए। सिलेंडर हमें कितने में मिला? एक हजार रुपए में। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या किया, हमारे बैंक अकाउंट में दो सौ रुपए Subsidies भेज दी। तो हमें Subsidies कितनी मिल गई हमारे बैंक अकाउंट में, हमें रिटर्न कितना मिल गया, दो सौ रुपए, ठीक है। तो हमें अगर देखा जाए तो सिलेंडर की कॉस्ट कितनी पड़ती है, मात्र आठ सौ रुपए। ऐसे ही होता है ना नॉर्मली, ठीक है। अब एक बार सोचो, जो सिलेंडर बनाने वाली कंपनी है उसने सिलेंडर कितने में दिया होगा, उसने दिया होगा आठ सौ रुपए में। एमआरपी कितनी फिक्स की, सॉरी एक हजार रुपए, एमआरपी एक हजार रुपए। अब गवर्नमेंट क्या चाहती है कि यार सिलेंडर तो हर किसी को जरूरत पड़ती है, गरीबों को भी बहुत जरूरी है। तो सरकार ने सोचा यार हो सकता है गरीब एक हजार रुपए अफोर्ड ना कर पाए, इसलिए उसे एक काम करते हैं, दो सौ रुपए का डिस्काउंट दे देते हैं, ठीक है। ये दो सौ रुपए डिस्काउंट है, ये है आपकी Subsidies. ये जो पूरा टॉपिक है ना आज का, ये पूरा इसी के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। एक हिसाब से Subsidies सोचो, ठीक है, सिलेंडर की ही बात कर रहा हूं, Subsidies के बारे में सोचो, हमारे लिए फायदा या नुकसान। हजार की चीज आठ सौ में पड़ रही है, फायदा या नुकसान? ऑब्वियसली फायदा है हमारे लिए। एक बार आप गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, सरकार को फायदा है या नुकसान है? आप कहोगे सर सरकार को भी फायदा है, सोशल वेलफेयर हो रहा है। अरे भाई सोशल वेलफेयर हो रहा है वो तो ठीक है, लेकिन सरकार दो सौ रुपए दे रही है एक सिलेंडर पे। सोचो एक दिन में कितने सिलेंडर भरवाए जाते हैं, सरकार का कितना खर्चा होता होगा। तो यार ये बात तो है कि सरकार का एक हैवी एक्सपेंडिचर होता होगा Subsidies के ऊपर, बात समझ रहे हो। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि Subsidies देना सही है या गलत है, मैं बेसिकली सिलेंडर की ही बात कर रहा हूं, सिलेंडर पर Subsidies देना सही है या फिर गलत है, तो आप, आप में से आधे लोग कहेंगे सर सही है, देना चाहिए, गरीबों का भला होता है। आधे लोग कहेंगे नहीं सर गलत है, सरकार का खर्चा हो रहा है और फिर सरकार टैक्सेस बढ़ाती है, पैसे तो हमसे ही लेती है ना, तो यार डिबेट वाली पं-, आ, पंचायत हो जाएगी, प्रॉब्लम हो जाएगी, है ना। सेम ऐसा ही टॉपिक है Agricultural Subsidies। अब गवर्नमेंट क्या करती है, सरकार चाहती है देश में अच्छा प्रोडक्शन हो, देश में प्रोडक्टिविटी बढ़े, एग्रीकल्चर सेक्टर आगे बढ़े, तो सरकार क्या करती है, ये जितनी भी चीजें थी ना जो प्रीवियस क्लासेस में पढ़ी थी, green revolution, H Y V seed, insecticides, pesticides, सरकार क्या करती है इन सभी चीजों पर Subsidies प्रोवाइड करती है। ठीक है, सिलेंडर पे तो 200 रुपए ही दिए, जो एच वाई वी सीड्स वगैरह होती है ना उन पे तो मान के चलो 50 टू 80% तक की Subsidies देती है सरकार, समझ रहे हो ना, बहुत ज्यादा। तो सरकार के ऊपर एक हैवी बर्डन भी पड़ता है, लेकिन इससे किसानों को फायदा भी होता है। तो बेसिकली यार कम से कम आप लोग इतना समझ गए होंगे कि Agricultural Subsidies क्या होती हैं। एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स पर दिए जाने वाले डिस्काउंट्स, दी जाने वाली Subsidies, गवर्नमेंट के द्वारा जो Monetary इंसेंटिव्स किसानों को प्रोवाइड किए जा रहे हैं एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स के ऊपर, वो कहलाती हैं Agricultural Subsidies। ठीक है, चलो बातों को रीड आउट करते हुए चलें। चलो सबसे पहले जरा Subsidies को समझ लेते हैं। तो it refers to the Monetary assistance. Assistance means सहायता होता है या फिर हेल्प होता है। तो Monetary assistance given by the, कौन देता है, गवर्नमेंट देती है, to sustain and accelerate production activity, जिससे production activity sustain कर पाए, production activity एक्सेलरेट यानी ग्रोथ और डेवलपमेंट कर सकें। तो प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के लिए सरकार के द्वारा जो Monetary help, Monetary assistance provide किया जाता है उसे हम Subsidies कहते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि Subsidies देना Virtue और Vice सही है या फिर गलत है? आपसे पूछा जाए Agricultural Subsidies दी जा रही है किसानों को, सही है या गलत है? अब अगेन वही बात हो जाएगी, कुछ लोग कहेंगे सर सही है, कुछ लोग कहेंगे सर गलत है, यानी कि दोनों पाप और पुण्य वाली बात आ जाएगी। पुण्य का मतलब भाई सही है यार, देना चाहिए Subsidies, और पाप का मतलब नहीं सर Subsidies देके पाप मत करो, सरकार का खर्चा हो जाएगा। दोनों बातें हैं, अलग-अलग बातें हैं। पहले एक काम करते हैं, कुछ निगेटिव बातों को समझते हैं। निगेटिव मतलब Subsidies देना गलत है, गलत है तो क्यों है जरा देखते हैं। तो सबसे पहले आ जाते हैं Agricultural Subsidies a Vice. जरा हम लोग निगेटिव बातें कर लें।
ठीक है, कि Subsidies देना गलत है। क्यों है गलत वो समझो। सबसे पहला पॉइंट है huge burden on government finance. ये बात तो समझ गए हो, हर बात में ये बात बोल रहा हूं मैं कि सरकार के फाइनेंस पे एक बहुत हैवी बर्डन पड़ता है, क्योंकि सरकार क्या करती है, जो भी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स होती हैं उन पे बहुत हैवी डिस्काउंट प्रोवाइड करती है, बहुत हैवी कॉस्ट ऐसी होती है जो गवर्नमेंट खुद बियर करती है, इसलिए जो गवर्नमेंट के फाइनेंस है उस पर बहुत ज्यादा बर्डन पड़ता है। सरकार एक हैवी एक्सपेंडिचर करती है एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स के ऊपर, ठीक है। तो अगेन यार नुकसान है यार, है ना, Subsidies देना गलत है क्योंकि सरकार का बहुत ज्यादा, सरकार के ऊपर बहुत ज्यादा बर्डन पड़ रहा है, ठीक है। पर चलो आसान सी बातें हैं, रीड आउट तो कर लोगे ना, किसी भी पॉइंट में कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं आपको डिटेल में समझा दूंगा। ओके चलो नेक्स्ट पॉइंट पर आओ। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास Misappropriated Benefits. अब देखो कुछ बेनिफिट्स ऐसे हैं जो मिसअप्रोप्रिएट है, यानी जिसकी जरूरत भी नहीं है उसे भी बेनिफिट मिल रहा है। कहने का मतलब देखो यार, अकेले गरीब किसानों तक अगर बेनिफिट पहुंचता तो बहुत अच्छी बात थी, जिन किसानों को भाई अफोर्ड नहीं कर सकते उन तक Subsidies का फायदा होता तो बहुत अच्छा होता। बट यार जिन किसानों को जरूरत नहीं है, जो थोड़े से बड़े किसान हैं, उनको भी बेनिफिट मिल रहा है Subsidies का। दूसरी चीज बच्चा, उनको भी बेनिफिट मिल रहा है जिनको बेनिफिट नहीं देना चाहिए। जैसे जो भी ये एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट बनाने वाली इंडस्ट्रीज है ना, इंडस्ट्रीज को भी Subsidies दी जा रही हैं, जबकि यार इंडस्ट्रीज तो अच्छा खासा कमाती है। तो जो भी फर्टिलाइजर्स इंडस्ट्रीज हैं उनको Subsidies नहीं देना चाहिए, क्योंकि यार सब वो तो इंडस्ट्रीज तो ऑलरेडी कमा रही है, उनको भी Subsidies दी जाती हैं। तो कह सकते हैं यार Subsidies देना गलत होगा। देखो हम लोग नेगेटिव बातें पढ़ रहे हैं तो अभी हर एक बात नेगेटिव वे में करेंगे, ठीक है। आओ जरा, so the subsidies not only benefit thefarmers, तो अकेले किसानों को ही फायदा नहीं करती है, but also the input industry, जैसे fertilisser industry एक्सेट्रा। एक और पॉइंट आओ, एक और है wasteful Consumption. क्या कहते हो बच्चा, Subsidies की वजह से क्या wasteful Consumption होता है? क्या बिना मतलब में लोग कंज्यूम करते हैं? आंसर होगा बिल्कुल करते हैं। मेरी एक बात सुनो, आपकी ही बात करता हूं मैं, आपको अगर कोई चीज बहुत सस्ती मिले या फिर आपको कोई चीज फ्री में मिले, बच्चा आपकी इच्छा भी नहीं होगी ना, फिर भी कहोगे लाओ भाई दे दो मुझे तो, क्योंकि बहुत सस्ता मिल रहा है या फिर फ्री में मिल रहा है। यही चीज होती है किसानों के साथ। भले ही किसानों को अभी आवश्यकता ना हो एच वाई वी सीड्स वगैरह की, इंसेक्टिसाइड्स पेस्टिसाइड्स की, लेकिन Government Subsidies दे रखी, दे रही है, इसलिए जरूरत ना होने पर भी आप उस चीज का Consumption करते हो, वो चीज खरीदते हो, समझ रहे हो ना। इसलिए कह सकते हैं Subsidies के द्वारा बहुत हैवी wasteful Consumption भी होता है। तो यार मैं सीधी सीधी कहूं, कोई चीज यार फ्री में नहीं देनी चाहिए और इतनी ज्यादा Subsidies भी नहीं देनी चाहिए कि भैया आदमी बिना मतलब में परचेस करना स्टार्ट कर दे। ठीक है, सो ये थे यार कुछ विघन्य अपराध Subsidies से रिलेटेड कि भैया Subsidies नहीं देनी चाहिए। तीन ही पॉइंट थे, सिंपल से पॉइंट थे। ठीक है, अब जरा कुछ अच्छी बातें कर लें, नेगेटिव बातें तो बहुत कुछ कर ली, अब कुछ Subsidies एक वरदान के तौर पे है, Virtue एक वरदान, यानी कि Subsidies देना चाहिए। अब क्यों देना चाहिए Subsidies, वो भी सुनो। सबसे पहली चीज तो हमारे देश के किसान कैसे हैं भैया, बहुत मेहनती हैं, वो सब छोड़ो। हमारे देश के किसान थोड़े से गरीब किसान हैं। मैंने बताया था ना आपको प्रीवियस क्लासेस में, हमारे देश में स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, सीमांत किसान हैं। सीमांत किसान वो होते हैं जिनके पास इतना पैसा नहीं होता है कि वो एक क्रॉप का प्रोडक्शन करे, उनके पास पैसा बचा रहे और वो दूसरी क्रॉप में भी इन्वेस्ट कर पाए। ना भाई, उनके पास इतना पैसा नहीं होता है। उनके पास सिर्फ और सिर्फ इतना होता है कि वो क्रॉप्स को प्रोड्यूस करें तो पूरा पैसा उनका चला जाता है। जब क्रॉप बिक जाती है तो पैसा आ जाता है। तो बहुत, आ, छोटे किसान होते हैं, गरीब किसान होते हैं। अब एक बार सोच के देखो, एक गरीब किसान, एक छोटा किसान, क्या वो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट जैसे insecticide, pesticides, H five seeds जो थोड़े से कॉस्टली पड़ते हैं, क्या वो उन्हें अफोर्ड कर पाएगा? आंसर होगा नहीं अफोर्ड कर पाएगा। तो जरूरी है यार कि उन्हें Subsidies प्रोवाइड कर सकें ताकि वो भी अपना प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी बढ़ा पाए, जिससे ओवरऑल जीडीपी बढ़ेगी, हमारे देश के अंदर एग्रीकल्चरल आउटपुट बढ़ेगा, जिससे हमारा देश डेवलप करेगा। और सीधा सा कॉन्सेप्ट स्टार्टिंग में क्या बताया था कि हमारा देश एग्रीकल्चरल बेस्ड इकोनॉमी है, कृषि प्रधान देश है। तो कृषि प्रधान देश है, देश है, बहुत सारे लोग Agriculture के ऊपर डिपेंडेंट भी है, इसलिए भी जरूरी है कि भैया Subsidies दो ताकि लोग आसानी से एग्रीकल्चरल आउटपुट अपना बढ़ा सकें। समझ गए ना? आओ जरा रीड आउट करेंगे, बेटर क्लियर होगा। So the Propents of Subsidies believe that since agriculture is a risky business. अच्छा बच्चा, ये बात भी तो जानते हो कि Agriculture एक रिस्की बिजनेस है, बारिश के ऊपर डिपेंड है। बारिश अच्छी हुई आउटपुट अच्छा, बारिश अच्छी नहीं हुई तो आउटपुट गड़बड़। अब रिस्की बिजनेस है और अगर फिर भी Subsidies ना दो तो, तो भैया किसानों को प्रोडक्ट वैसे ही महँगा पड़ेगा, इनपुट्स वैसे ही महँगे पड़ेंगे, और गलती से लॉस हो गया तो किसान तो भैया आत्महत्या करेंगे फिर, और कुछ चारा नहीं बचता उनके पास। तो Agriculture एक रिस्की बिजनेस है, इसलिए भी जरूरी है कि कुछ Subsidies प्रोवाइड कर दी जाए। ठीक है यार, मैं उम्मीद करूँगा बाकी मेरे ख्याल से आप लोग रीड आउट कर लोगे, बाकी तो मैं आप सभी लोगों को सारी बातें एक्सप्लेन कर चुका हूँ। रीड आउट करना, कहीं किसी भी लाइन में कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप लोग मुझे जरूर बताओगे। बच्चा लोग फिलहाल आज की क्लास में इतना ही। Agriculture सेक्टर आपका होता है समाप्त। नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे इंडस्ट्रियल सेक्टर की। और हाँ, बिल्कुल भी टुनटुनाना नहीं, बिल्कुल भी रोना नहीं, ठीक है, क्योंकि आप लोग रोते हो ना कि सर कम से कम पीडीएफ सेव कर लो, पीडीएफ हमें प्रोवाइड कर लो, तो ये, ये लो भाई, ऐप अपलोड्स के अंदर पीडीएफ आपकी मैंने कर ली सेव। पीडीएफ आपको मिलेगी Jhansi Institute of Commerce play store app पर। बाकी बच्चा लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करके बताओ टॉपिक क्लियर हुआ या नहीं हुआ। बाकी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, Facebook हुआ, Instagram हुआ, Telegram हुआ, हर एक चीज की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, तो जाके चेकआउट कर सकते हो। बाकी बच्चा लोग आज की क्लास अटेंड करने के लिए आप सभी का ढेर सारा धन्यवाद। मिलता हूं नेक्स्ट क्लास में।